SSC GD constable भर्ती 2021 ऑफिशियली notification आउट। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। जी हां दोस्तों, देर रात SSC GD constable भर्ती 2021 का notification ऑफिशियली वेबसाइट पर दोस्तों जारी कर दिया गया है। तो इस वीडियो में दोस्तों कंप्लीट notification के बारे में हम आपको बताने वाले हैं कि कितनी दोस्तों आपकी वैकेंसी कैटेगरी वाइज रहने वाली है, कितनी स्टेट वाइज आपकी वैकेंसी रहने वाली है, क्या एज क्राइटेरिया रहेगा, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगा। और दोस्तों इस बार आपकी नेगेटिव मार्किंग भी रहने वाली है और दोस्तों बाकी चीज़ें भी इस वीडियो में हम आपको डिटेल से बताने वाले हैं। तो ये वीडियो आपके लिए बेहद बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है। इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है। इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई दूसरा वीडियो ना देखना पड़े तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। साथ ही वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब करके दोस्तों जो पास में बेल आइकन है उसको प्रेस करें और ऑल नोटिफिकेशन ऑन जरूर कर लें, क्योंकि SSC GD constable भर्ती 2021 से संबंधित हर लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन दोस्तों हम आप तक सबसे पहले पहुंचाने वाले हैं। भाई दोस्तों इस बार एज में भी आपको छूट है वो नहीं मिलने वाली है, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि दोस्तों हाल फिलहाल में आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, साथ ही आपकी एज क्या है, कौन सी पैरामिलिट्री फोर्सेज आप ज्वाइन करना चाहते हैं और कौन से राज्य से दोस्तों आप हमारा वीडियो देख रहे हैं। इस वीडियो को दोस्तों आप शेयर जरूर कीजिएगा। और दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट ये भी रहेगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों हमारी वेबसाइट का लिंक दिया है, उसको विजिट करके दोस्तों आप ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही बाकी जानकारी के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट पर देख सकते हैं, आपको 17 जुलाई को देर रात है ये notification जारी कर दिया गया था। और दोस्तों हमने कल भी आपको इन्फॉर्मेशन दी थी कि 17 जुलाई को दोस्तों notification आ जाएगा। बहुत सारे अभ्यर्थियों का दोस्तों कहना था कि वो notification फेक है, परंतु ऐसा कुछ भी नहीं था। वो दोस्तों जो notification हमने आपको कल दिखाया तो वो एम्प्लॉयमेंट न्यूज का notification था और दोस्तों ये आपका कंप्लीट notification. दोस्तों ओपन कर लेते हैं और देख लेते हैं कंप्लीट जानकारी। तो दोस्तों notification हमने ओपन कर लिया और दोस्तों ये आपका कंप्लीट notification रहने वाला है। इसमें एक एक जानकारी आपकी है पूरा डिटेल के साथ लिखी गई है। और दोस्तों जल्द ही हम आपके लिए एक वीडियो लाने वाले हैं और दोस्तों उसमें यह भी बताने वाले हैं कि आपको पोस्ट प्रेफरेंस कैसे डालना है, क्योंकि दोस्तों वो बेहद महत्वपूर्ण आपका पॉइंट रहने वाला है। अगर आप कोई भी पैरामिलिट्री फोर्सेज ज्वाइन करने वाले हैं तो अगर आपने पोस्ट प्रेफरेंस गलत डाल दिया तो दोस्तों आपको बाद में पछताना पड़ेगा। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो का भी आप हमारा वेट कीजिए। और दोस्तों जल्द ही आपको कैसे फॉर्म है वो ऑनलाइन स्टेप बाय स्टेप अपने फ़ोन से अप्लाई करना है, क्योंकि दोस्तों 10 मिनट में आप अपने फ़ोन से ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, वो भी हम आपको कंप्लीट वीडियो लाने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आपकी ऑनलाइन फॉर्म दोस्तों आज से शुरू होने वाला है, यानी सत्रह सात दो हज़ार इक्कीस से ऑनलाइन फॉर्म शुरू हो चुके हैं।
इकतीस आपके अक्टूबर सॉरी आपके अगस्त तक फॉर्म भरे जाएंगे। इसके बाद दोस्तों बात करें तो रात साढ़े ग्यारह बजे तक फॉर्म भरे जाएंगे। अगर दोस्तों ऑनलाइन आपकी पेमेंट की बात करते हैं तो आपकी 2 सितंबर तक साढ़े ग्यारह बजे तक भरे जाएंगे। और दोस्तों अगर आप ऑफलाइन चालान से यहाँ पेमेंट करते हैं तो आपके 4 सितंबर तक की जाएंगे। वही दोस्तों अगर बात करें last date of payment through challan, दोस्तों आपको सात नौ यानी दोस्तों सात सितंबर दो हज़ार इक्कीस तक का समय दिया जाएगा। वही दोस्तों एग्जाम डेट है अभी जारी नहीं की गई है। इसके अलावा दोस्तों बात कर लेते हैं तो इस बार एक बुरी खबर यह है कि आपकी वैकेंसी बहुत बहुत कम है, वो आपकी देखने को इस बार मिली है। आज थी कि लगभग 40 से पचास हज़ार वैकेंसी देखने को मिलेगी, परंतु उतनी वैकेंसी देखने को नहीं मिली है। सिर्फ और सिर्फ आपके यहाँ वैकेंसी है वो आपकी पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर ही देखने को मिली है। प्रोसेस दोस्तों वही रहने वाला है। सबसे पहले एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम के बाद आपका फिजिकल होगा, फिजिकल के बाद दोस्तों आपका यहाँ मेडिकल और आपका इसके साथ ही आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और फाइनल आपकी मेरिट लिस्ट बनने वाली है। अब दोस्तों वैकेंसी के बारे में हम बात कर लेते हैं। आपकी यहाँ सैलरी के बारे में हम बात करें तो दोस्तों सैलरी आपकी पे के लेवल थ्री के अंदर गत आती है और दोस्तों लगभग है मिनिमम आपकी पैंतीस से चालीस हज़ार के बीच सैलरी है वो इस बार बनने वाली है। अगर दोस्तों बात करें तो इस बार सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी आई है वो आई है यहाँ सी एस एफ में, क्योंकि दोस्तों हमने आपको पहले ही जानकारी दी थी कि इस बार सी एस एफ में अच्छी खासी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ दोस्तों सी एस एफ में आपके सात हज़ार छः सौ दस वैकेंसी आई है, परंतु सी आर पी एफ में वैकेंसी नहीं आई है। ये दोस्तों बड़ा सवाल है, परंतु हम आपको एक अच्छी खबर ये भी दे दें कि अभी वैकेंसी अपडेट होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, वैकेंसी अभी अपडेट होगी, क्योंकि सी आर पी एफ में जीरो वैकेंसी हो ये हो ही नहीं सकता। तो आपको अभी थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों अगर बात करें तो वैकेंसी अभी पूरी कंप्लीट आपकी जारी नहीं की, जिसे आप देख सकते हैं कि एन आई ए में भी वैकेंसी आपकी नहीं आई है। आपकी अगर बात करें तो काफ़ी कम वैकेंसी कई जगह देखने को मिली है। तो अगर बात करें तो आपको जल्द ही सारी वैकेंसी अगर आपकी काउंट हो जाएगी तो पचास से साठ हज़ार वैकेंसी आपको देखने को मिलने वाली है। बी एस एफ में वैकेंसी काफ़ी कम आई है, तो यहाँ कुल मिला के कहें तो वैकेंसी आपको अभी एड ऑन नहीं हुई है, अपडेट नहीं हुई है। आपको अपनी तैयारी बेहतरीन रखनी है ताकि आपकी मनपसंद की आपको पोस्ट है वो मिल सके। जल्दी दोस्तों हम आपको यहाँ पोस्ट प्रेफरेंस कैसे डालना है वो भी हम आपको बताने वाले हैं। एज में दोस्तों छूट नहीं दी गई है, ये भी बड़ा सवाल है, परंतु एज में छूट अब आपको नहीं मिलने वाली है, यही आपकी एज रहेगी क्योंकि notification जारी हो चुका है। अठारह से तेईस साल अगर आपकी एज है और एज आपकी एक अगस्त दो हज़ार इक्कीस से काउंट होने वाली है। और दोस्तों बात करें तो दो अगस्त उन्नीस सौ से लेकर 1 अगस्त 2003 के बीच अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं और आपकी एज है तो तभी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बाकी दोस्तों ओबीसी वालों को 3 साल का रिलैक्सेशन, एससी एसटी वालों को 5 साल का रिलैक्सेशन है, वो यहाँ सीधे तौर पर मिलने वाला है। वही दोस्तों बात करें तो कई सारे ऐसी कैटेगरीज भी हैं जिनमें आपको 8 साल का और 5 साल का रिलैक्सेशन भी मिलने वाला है। अगर दोस्तों आगे की जानकारी हम देखें, आपको मोटी मोटी जानकारी हम दे रहे हैं क्योंकि बाकी जानकारी आपके लिए इतनी महत्वपूर्ण नहीं है, क्योंकि इसमें एक एक चीज़ें हैं पूरा डिटेल के साथ लिखी गई है। इसके अलावा दोस्तों बात करें तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट ये भी रहेगी कि जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, एस सी, एस टी या ओबीसी या ईडब्ल्यूएस, तो दोस्तों अभी ही अपना जो भी यहाँ फॉर्मेट में है, जो फॉर्मेट आपके सेंट्रल लेवल का होता है, उसका कास्ट सर्टिफिकेट आप सेंट्रल लेवल का जरूर बना लीजिए। अगर आप पास होते हैं या फाइनल मेरिट लिस्ट में पास होते हैं तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम आपको 31 अगस्त के तक, अगस्त 2021 से पहले का सर्टिफिकेट मांगा जाएगा। अगर ये नहीं होता है तो जनरल में काउंट होंगे, जनरल जितने नंबर नहीं है तो आप बाहर हो जाएंगे। तो ये रिक्वेस्ट आपसे रहेगी कि अभी आप बनवा लीजिए, आपके पास डेढ़ महीने का लंबा समय है। इसके अलावा दोस्तों अगर बात करें तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी आपका 1 अगस्त 2021 तक अगर आप टेंथ पास हैं तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें भी आपके रिकॉग्नाइज बोर्ड होना चाहिए, यानी फेक मार्कशीट यहाँ आपकी नहीं चलने वाली है। यहाँ पास भी होते हैं तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में निकाल दिया जाएगा। एनसीसी दोस्तों आपके पास सर्टिफिकेट है तो कुछ आपको रिलैक्सेशन मिलेगा, या एनसीसी आपका सी सर्टिफिकेट है तो 5% मैक्सिमम मार्क्स ऑफ एग्जामिनेशन। दोस्तों जितने भी अगर आपके नंबर आएंगे उसके 5% आपको मार्क्स एक्स्ट्रा मिलने वाले हैं, बी के 3 और ए के आपके 2% मार्क्स आपको मिलेंगे। वही दोस्तों ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको बनना है, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वो भी हम आपको जल्द ही पूरा कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। और आपकी एप्लीकेशन फीस है वो कितनी लगने वाली है, 100 रुपये लगेगी। जनरल और ओबीसी वालों के लिए, गर्ल्स के लिए नहीं लगने वाली है, एससी एसटी के लिए नहीं लगने वाली है। यह सेंटर की आपकी कंप्लीट लिस्ट दी गई है कि कौन से राज्य में कौन से सेंटर हैं, यहाँ आपके सीआर रीजन में अलग अलग, यहाँ दोस्तों पूरी कंप्लीट लिस्ट है वो दी गई है। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों नो रिक्वेस्ट टू चेंज आपकी सेंटर एक बार जो भी आप डाल देंगे, 3 सेंटर आपसे मांगे जाएंगे, उसमें कोई भी बदलाव है वो एसएससी आपकी किसी भी हालत में नहीं करने वाली है। अब दोस्तों आपकी बात करें कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन की, वही दोस्तों 100 नंबर का आपका पेपर रहेगा, जिसमें जनरल अवेयरनेस यानी आपकी यहाँ जे अगर बात करें रीजनिंग रहने वाली है 25 नंबर की, आपका जीके रहने वाला है 25 नंबर का। इसके अलावा एलिमेंट्री आपके मैथमेटिक्स 25 नंबर की रहेगी, इंग्लिश और हिंदी आपकी 25 नंबर की रहने वाली है। इसके अलावा दोस्तों आपके इस बार आप देख सकते हैं कि नेगेटिव मार्किंग आपकी रहेगी। जी हाँ दोस्तों, नेगेटिव मार्किंग आपकी इस बार है, यहाँ सीधे तौर पर रहने वाली जगह आप देख सकते हैं there is the negative marking of zero point दो पाँच यानी एक बटा चार आपकी नेगेटिव मार्किंग रहने वाली है। तो इसका भी आपको अच्छे से ख्याल रखना है कि इस बार जब क्वेश्चन करें तो थोड़ा सा दोस्तों आप ध्यान रखिएगा। यहाँ दोस्तों जो भी आपका कंप्लीट है वो Syllabus है, कौन कौन से टॉपिक है आपकी रहने वाले हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट में वो रहने वाले हैं। फिजिकल में दोस्तों कोई भी बदलाव है वो नहीं किया गया है। पाँच आपकी किलोमीटर की रनिंग चौबीस मिनट में होने वाली है, फीमेल की सोलह सौ मीटर की रनिंग साढ़े आठ मिनट में होने वाली है। वही दोस्तों अगर बात करें तो यहाँ जो रनिंग है उसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। हाइट दोस्तों जो अगर बात करें तो हाइट 170 सेंटीमीटर मेल की, फीमेल की एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर आपकी होनी ही चाहिए। इसके अलावा दोस्तों यहाँ जो भी कैंडिडेट शेड्यूल ट्यूबरेट साथ ही नॉर्थ ईस्ट के हैं उनको सारी जो कैटेगरी है यहाँ डिस्काउंट दिया गया है कि आपकी हाइट कम भी होती है। वही दोस्तों चेस्ट की बात करते हैं, मेल कैंडिडेट की बात करें तो अस्सी से पिचासी आपका चेस्ट होना चाहिए। अगर शेड्यूल ट्रिब्रेट की बात करते हैं तो पाँच सेंटीमीटर का आपको यहाँ रिलैक्सेशन है। वही दोस्तों आपकी जो भी हाइट है उसके अकॉर्डिंगली मेडिकल स्टैंडर्ड आपका होना चाहिए, यानी वेट भी आपका होना चाहिए। वही दोस्तों मेडिकल के बारे में आपकी ये जानकारी बाकी यहाँ लिखी गई है। Admission of the examination, examination आपको यहाँ जो भी कैंडिडेट है या एग्जाम पास करेंगे उनको फिजिकल होगा, फिजिकल के बाद में मेडिकल होगा, मेडिकल बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। ये सारी चीज़ दोस्तों मेंशन है, जैसे कि आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम कौन कौन से डॉक्यूमेंट की आपको यहाँ सीधे तौर पर दोस्तों जरूरत पड़ने वाली है। सिलेक्शन प्रोसेस दोस्तों लिखा गया है, तो यहाँ कंप्लीट जानकारी हम आपको बता दें तो सारी कंप्लीट जानकारी आपको एक एक लिखी गई है। और दोस्तों पोस्ट प्रेफरेंस आप अच्छे से डालेगा, ये आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, क्योंकि दोस्तों सारी चीज़ें पोस्ट प्रेफरेंस पर ही रहने वाली है। तो आपको जल्द ही हम वीडियो के माध्यम से बता देंगे कि आपको कौन कौन सी पोस्ट, पोस्ट प्रेफरेंस है वो कैसे डालनी है। और दोस्तों इस नोटिफिकेशन को आप हिंदी में भी डाउनलोड कर सकते हैं, उसको पढ़ सकते हैं, जिसका लिंक दोस्तों हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। वहाँ से जाके दोस्तों आप हिंदी में इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों बहुत बड़ा नोटिफिकेशन है, इसमें आप फॉर्म कैसे अप्लाई करना है वो भी यहाँ स्क्रीनशॉट मेंशन किए गए हैं। और दोस्तों अगर आपने अभी भी पुराना फोटो आपके पास है तो एक नया फोटो आप नया फोटो खिंचवा लीजिए, उसमें आपकी यहाँ डेट भी मेंशन होनी चाहिए। तो दोस्तों जल्दी से आप ये भी काम कर लीजिए ताकि दोस्तों जब फॉर्म भरें तो आपको कुछ दिक्कत ना हो। और दोस्तों जो हमने S C S T certificate आपको बताया था उसका भी यहाँ फॉर्मेट दोस्तों कंप्लीट है, वो दिया गया है, तो यहाँ वो भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। S C S T O B C E W S का आप सर्टिफिकेट बनवा लीजिए। और दोस्तों अगर बात करें तो यहाँ वैकेंसी की भी डिटेल है वो दी गई है। यानी दोस्तों अगर बात करें तो यहाँ बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट की लिस्ट दी गई है कि बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट में कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट काउंट होंगे। वही स्टेट का आपका यहाँ कोड भी दिया गया है जो आपके जहाँ आप फॉर्म अप्लाई करेंगे उस टाइम आपका यहाँ दिया जाएगा। तो ये दोस्तों थी आपकी कंप्लीट डिटेल। और दोस्तों अभी स्टेट वाइज वैकेंसी जारी इसलिए नहीं की गई है क्योंकि अभी कंप्लीट वैकेंसी है वो अभी आपकी जारी नहीं हुई है। थोड़ा सा आपको वेट करना चाहिए, अपनी तैयारी को बेहतरीन रखना चाहिए दोस्तों, ताकि आपको जल्द ही नई वैकेंसी है वो मिल सके। दोस्तों ये थी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन। हर लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन SSC GD संबंधित आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलेगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।